प्रिश्टिक शार्तियों आज के कारेक्रम में आपका स्वागत है आज हम हिंदी के एक महत्वपूर्ण पाठ निबंद कैसे लिखें पर चर्चा करने जा रहे हैं निबंद लेखन वास्तों में एक कला है और इस कला का पूरा ज्यान होना जरूरी है यह विशे इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रतियोगी परिक्षाओं में अक्सर निबंद पूछे जाते हैं और इसके अंक भी बहुत अधिक होते हैं निबंद इस माइने में महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें विचारों की एक श्रिंखला होती है क्रम बद्धता होती है फिद्यार्थी यह समझते हैं कि वे निबंद लिखने में पारंगत है लेकिन वस्तु इस्तिती इससे भिन्न है क्योंकि हमारे मन में जो भी विचार आता है हम समझते हैं हम कुछ भी निबंद में लिख सकते हैं लेकिन निबंद का अपना एक विज्ञान है, उसकी एक अलग कला है, वह कौशल है, इसलिए आज की चर्चा में हम विस्तार से उन सारे मुद्दों पर बात करेंगे, जो निबंद से संबन्दित हैं, जैसे निबंद के प्रकार, निबंद के यंग, और हमें कौन-कौन से तै से कराना है, सारे मुद्दों पर हम बात करेंगे, और आज चर्चा में हिसा ले रहे हैं हमारे साथ, प्रोफेसर पी-सी टंडन जी, जो दिल्ली विश्विद्याले में प्रोफेसर हैं, और हिंदी के छेत्र में एक सुप्रसिद्ध समिक्षक हैं, खास तोर से पत्रकारिता और अनुवाद में उनका विशेश योगदान रहा है, तो आज के करेक्रम में आपका स्वागत है, जी, नमस्कार, बहुत धन्यवाद, लक्साब, बहुत ही महत्पून विशे आज विद्यार्थियों के लिए इस पार्ट के अंतरगत, इस चर्चा के अंतरगत रखा गया ह वह है निबंद लेखन, हम जानते हैं कि निबंद वस्तत है, जो रचनाकार है, जो लेखक है निबंद का, उसके पूरे व्यक्तित्यों का बोध निबंद से होता है, वह विशे को किस तरह से समझ पाया है, आपमसात कर पाया है, किस तरह से व्यक्त कर पा रहा है, इसी तरह उसकी लेखन शैली और भाषा जो है वह भी उसके व्यक्तित्व की पहचान है और निबंद को बहुत सहजता से ना लेकर उसे गंबेवता से लेना चाहिए उपेक्षा भाव से नहीं लेना चाहिए विद्यारती सामानेत यह समझते हैं कि निबंद के लिए तो किसी तैयारी क आवशक्ता है यह नहीğ, कोई भी निबन्द आएगा, तो हम लिख लेंगे, लेकिन वस्त तैस्थिती इसके विफरीथ है, क्योंकि निबन्द हमें बहुत अधिक अंक भी दिलवाता है और हमारी पहचान को भी रिखांकित करता है, निबंद हमारी व्यवस्थत सोच का भी परिचायक है हम क्रम बद्धता के साथ किसी भी विशे पर कैसे सोच पाते हैं कई बार निबंदों के लिए कुछ शब्द संख्या निश्चित होती है तीन सो शब्द में पांच सो शब्द में आट सो शब्द में हजार शब्द में निबंद लिखना है तो हम कम शब्दों में अधिक से अधिक प्रामानिक महत्वपूर्ण और गंबीर तमाम तथ्यों के साथ और धर्णों के साथ अपनी बात को कैसे शब्दों में बांध पाते हैं इस से यह ज्यात होता है कि जो विद्यार्थी है वो कितना व्यवस्तित है और उसके जो स्रोत हैं सामगरी के क्योंकि निबंद लेखन से पहले हमें सामगरी का संकलन भी करना होता है वो पूरा उसे करम बद्धता के आधार पर व्यवस्तित भी करना होता है ये उसी तरह है जैसे किसी पुस्तक को लिखते समय हम उसकी एक अनुक्रमनिका बनाते हैं उस अनुक्रमनिका का एक वेग्यानिक क्रम भी होता है ऐसा नहीं हो सकता कि जो पांचमा अध्याय है वो पहला बन जाए और पहला अध्याय जो है वो पांचवा या छटा बन जाए उसकी पूरी एक शंकला बद्धता होती है करम बद्धता होती है और कदम दर कदम चरन दर चरन हम उसमें आगे बढ़ते हैं यही निबंद की पैचान भी होती है निबंद बहुत तरह के होते हैं हम जानते हैं निबंदों के प्रकार भी है फिर निबंदों की भाषा और शेली भी है फिर निबंदों की विश्यवस्तु के आधार पर वर्गी करण या विभाजन भी है हम अगर सैद्धान्तिक दृष्टी से बात करें तो जैसे हर विधा का चाहे वो कविता हो या गद्ध की जाहनी उपन्यास नाटक आदि-आदि इन सब का भी एक सैद्धान्तिक पक्ष है उसकी एक थियोरी है एक सैद्धान्त है कि उनको लिखते समय किन बातों का ध्यान रखना है किस प्रकार से उनकी व्यावस्था की जानी चाहिए ऐसे ही निबंद भी एक विधा है और निब उन सब में हमें इन सैद्धान्तिक प्रिष्ट भूमी को ध्यान में रखते हुए बहुत सारी बातों का ध्यान रखना होता है और विद्यार्थियों यह भी बहुत महत्पूर्ण है और आगे चलकर हमें न केवल इस विद्यालेई शिक्षा में विश्विद्यालेई शिक्ष में अपतु अपनी जो प्रतियोगी परिक्षाएं हैं आगे चलकर जिनके माध्यम से हम रोजगार की तलाश में निकलते हैं वहां भी निबंद के माध्यम से हमारे भाशिक अधिकार की परक की जाती है हम वह भाशा कितनी जानते हैं इधर विगत कुछ दिनों में मोबाइल कंप्यूटर ने हमारी भाशा को बहुत आगात पहुंचाया है क्योंकि हमें अभ्यास हो गया है कंप्यूटर और मोबाइल की भाशा में लिखने और बोलने का तो वो सारी चीजें हमें ध्यान में रखनी हैं कि निबंद लेखन में जब हम विदिवत लेखन करते हैं तो हम भाशा के आपचारिक रूप का ध्यान रखना चाहिए वय्याकरन सम्मत भाशा का प्रयोग करना चाहिए और विशय को हम तथ्यों के साथ प्रमानों के साथ कैसे प्रस्तुत करें इसकी समझ भी हमारे पास होनी चाहिए इसलिए निबंद लेखन एक महत्पूर्ण विधा है और इसके माध्यम से हमें अपने अरजित ज्यान का प्रमान देना होता है कि हमने कितना प्रामानिक इस विशय पर अध्यान किया है खोज की है और हम कितनी प्रामानिकता के साथ उसे प्रस्तुत भी कर रहे हैं तो विध्यार्थियों अब हम निबंद लेखन से संबंदित कुछ महत्पूर्ण पक्ष हैं कुछ मुद्दे हैं कुछ बिंदू हैं उन पर एक बार दृष्टी डाल लें ताकि हमें ग्यात हो कि निबंद लेखन से पहले हमें किन-किन बातों की तैयारी करनी चाहिए जैसे सबसे पहले हम देखते हैं कि निबंद के प्रकार निबंद के कितने प्रकार होते हैं वो कितने प्रकारों से लिखा जा सकता है हलाकि हमने यहां वर्णलात्मक निबंदों की विचारात्मक निबंदों की और भावात्मक निबंदों की तीन श्रेणिया बनाई हैं य इसी प्रकार से इनको बढ़ाया भी जा सकता है लेकिन वर्णनात्मक यहां पर किसी भी दृष्य का घटना का वर्णन विस्तार से बताया जाए ताकि विद्यार्थी या पाठक जो है वो उसे ग्रहन कर सके उसके सामने पूरा बिंबात्मक प्रस्तुति करन हो सके चित्र बन सके विचारात्मक निबंदों में हम विशय को लेकर कुछ विचारों की बात करते हैं किस तरह का वैचारिक वैभव हमारे पास है हम उस संदर में क्या सोच रहे हैं और किस तरह से हम अपनी बात को अपने विचारों से पुष्ट करते हैं उसको प्रमान के साथ सिद्ध करन ही होना चाहिए यह तमाम तरह के पक्ष विपक्ष के खंणन मंदन के साथ हम निबंद के अंदर विचारों को पिरोने की कोशिश भी करते हैं और भावात्मक निबंदों में कुछ इस प्रकार के विशय भी होते हैं जहां पर मानलीजे परिवार की भावना है, समाज की भावना है, संबन्यों की भावना है, संबेदनात्मक इस्थितियां है, उनको लेकर मानलीजे व्रद्धों की समाज में इस्थिति को लेकर हमें निबंद लिखना है, तो जो भावात्मक संस पर शोना चाहिए अनुभूती के स्तर पर वह सारी चीजें इसके अंतरकत शामिल होती है इसी प्रकार दूसरा जो पक्ष है वह है निबंद के अंगों का जिसमें निबंद के अंगों पर हमें विचार करना होता है निबंद के मोटे तोर पर अगर हम देखें तो हम तीन अन्वों की बात कर रहा है सबसे पहला भूमिका है इसे हम विशय प्रवेश भी कह सकते हैं हम किसी भी निबंद की तरफ जाना चाहते हैं तो हमारा विशय में प्रवेश कैसे हो, उसके लिए हम एक भूमिका बनाते हैं, उस भूमिका में थोड़ी सी से दान्तिक चर्चा भी अगर हो जाए, जा मान लीजे कि निबंद रितुआं पर है या परयावरन पर है, तो परयावरन के बारे में, रितु के बारे में थोड़ इसी चर्चा हो जाए, और फिर आगे चल कर करम शेम उसमें बढ़ते चले जाए, तो भूमिका जो है, वो एक प्रकार से पाठक को बांधती है, और विशय की और अग्रसर होने के लिए प्रेरित करती है, इसलिए इसको प्रवेश द्वार भी कहते हैं, विशय वस्तु, ज एक सिलसिला, एक करम होता है, करम बद्दता होती है, उसी के तहट फिर हम इसकी चर्चा करते हैं, और फिर तीसरा और अन्तिम बिंदू है इसमें उपसंगार, उपसंगार एक तरह से निशकर्ष है, पूरे निबंद में जो भी वेवेचना हमने की है, उसमें हमारी माननेत या हमारी स्थापना क्या है, या हमारा निशकर्ष या सार क्या है, जिसके माद्यम से हम ये बताते हैं, कि अब तक जो कुछ हमने इस निबंद में लिखा पड़ा, उसकी अगर एक समरी टाइप का, एक सार टाइप का, जिसमें मूल रूप से जो हमारी माननेताओं की प्रत किस तरह से प्रस्तुत किया है इसी तरह यह तीसरा एक भाग है हिस्सा है जिसको हम निबंद लेखन की तैयारी कहते हैं निबंद लेखन कैसे किया जाए यह बिल्कुल उसी तरह है जैसे परीक्षा में जाने से पहले हम उसकी तैयारी करते हैं जैसे कहीं इंट्रिवू देने हासिल भी कर पाते हैं निबंद लेखन भी वस्तुत है एक इसी तरह की विदा है जिसमें सबसे पहले हम विशय चाहन करते हैं अगर मान लीजे आपके सामने विकल्प है कि पांच निबंद दिये हैं उन में से किसी एक का चैन किस आधार पर करें आपकी अभिरुची किसमें आपके पास ज्यान या जानकारियां किस विशय पर हैं आपके पास तथ्य और प्रमान किस विशय पर हैं उद्धरन किस विशय पर हैं या मान लीजे कुछ मतों को आपने उद्धरित करना है विद्वानों के या उससे संबंदित किसी विशेशग्य के तो उनकी जानकारी है के नहीं और सबसे बड़ी बात है कि विशेचायन करते समय हमें यह भी देखना चाहिए कि हम जिस विशेपर निबंद लिख रहे हैं वह प्रामानिक हो वह केवल वायवी ना हो उसमें हर बात का एक प्रामान रहना चाहिए तो वो प्रामान सिद्ध होना चाहिए दूसरा बिंदू है रूप रेखा का निर्मान रूप रेखा का निर्मान बिल्कुल वैसे ही है जैसे किसी भवन का निर्मान करने से पहले हम उसका एक मांचत्र बना लेते हैं तो ये जो रूप रिखा है ये क्रमशे हमें आगे बलने के लिए प्रेरित करती है हम पहले किस बिंदू पर बात करेंगे फिर किस बिंदू पर बात करेंगे फिर तीसरा फिर चौथा फिर पांचवा तो इससे क्या होता है कि पहले बिंदू का दूसरे से दूसरे का तीसरे से एक अंतह संबंद बनता चलता है और जैसे मार्ग खुलता चला जाता है एक मुख्य मार्ग से चल रहा है और फिर छोटे छोटे कई मार्ग उसमें निकलते चलते हैं उन सब को संसपर्श करते हुए, हम अपने मुख्य मार्ग को नहीं छोड़ते, लेकिन जो छोटे-छोटे मार्ग हैं, उन से जोड़ते हुए, उन सब को एक शंखला में बांधते चलते हैं, तो विशयवस्तु में, जो मुख्य विशयवस्तु है, उस पर तो बात करते ही हैं साथ साथ उससे संबद कुछ अन्यमुद्दे जो उसे पुष्ट करते हैं प्रमानित करते हैं उनको भी हम साथ साथ लेते हुए चलते हैं तो रूप रेखा जैसे पुस्तक की एक रूप रेखा बनाते हैं जैसे शोध प्रबंद की एक रूप रेखा बनाते हैं ऐसी निबंद की भी एक करम शेविदिवत रूप रेखा अगर बन जाती है तो हम उसके साथ सही तरह से न्याय कर पाते हैं और फिर तीसरा अंतिम बिं आन्ट में लाकर हम फिर एक प्रकार से दोहराते हैं कि इस में हम ने इनिन मुद्दों पर विचार किया ये सूचनातमक नहीं होता ये उप संगार भी काफि हत तक विवेचनात्मक ये होता है तेकी पाठ Ki को अंत में आकर एक तरह से पूर्व विचारत मुद्दों पर पुनर विचार करने का, पुनर स्मरन करने का या दोहराने का एक ऊवसर भी मिल जाता है, तो निबंद लेखन की तैयारी में हम इन तीन विशेश मुद्दों पर भी चर्चा करते हैं और हमें करनी चाहिए और अन्य विचारनी बातें कुछ अन्य बातों पर भी अगर हम देखें तो निबंद में दो बातें बड़ी महत्पून हैं एक उसकी भाषा हम जानते हैं कि भाषा व्यक्ति के व्यक्तत्व की पहचा सार्थक होना चाहिए वापके विन्यास वयाकरन सम्मत होना चाहिए और जल्दी जल्दी में हम भाषा में वर्तनी की या वयाकरनिक व्यवस्था की अशुद्धियां न करें हम बड़े धैर्रे से बड़े संतुलन से भाषा का चैन करते हैं प्रयोग करते हैं और भाषा का व हमारे पास होना चाहिए विशय अनुकूलित भाषा और उसी प्रकार के शब्दों का चैन भी हमारे लिए बड़ा महत्पूर्ण होता है इस तरह भाषा जो है वो निबंद में बहुत महत्पूर्ण भूमिका निवाती है क्योंकि भाषा ही पाठक को आक्रष्ट भी करती है और भाषा ही निबंद के प्रती परने से उदासीन भी बना देती है तो हमें यथा संभव कोशिश करनी है कि निबंद विशय से तो रोचक हो ही संपूर्ण हो ही लेकिन भाषा से वह सोने में सुआगे जैसी भूमिका बना दे और दूसरा जो मुख्य बिंदू है वह है र रूपाकार में हमें यह तै करना होता है कि यदि 300 शब्दों का निबंद है तो ऐसा ना हो कि हम उसे 600 शब्दों तक 500 शब्दों तक लिए जा रहे हैं अगर 100 शब्दों में 200 शब्दों में 400 शब्दों में जैसी की अपेक्षा की जा रही है उसको ध्यान में रखते हुए और दूसरा उस निबंद की जो संडचना है उसे कैसे हमें विश्यवस्तु के आधार पर अलग-अलग अनुच्छेदों में बाटते चलना है और शीरशक किस प्रकार से उसका निरधारित करना है या अगर शीरशक दिया है तो उस शीरशक को हम कैसे सार्थक सिद्ध करेंगे निबंद के अंतरगत यह भी उसके रूपाकार का ही एक हिस्सा है तो इस प्रकार से हम निबंदों की जो हमने जिनकी चर्चा की अंगों की भुमिका है विशय प्रवेश है उपसंगार है इनको ध्यान में रखते हुए उसके रूप और आकार की पूरी व्यावस्ता का नि निबंदों पर विचार करने के बाद इस पाठ का जिसे हम निबंद कैसे लिखें शीर्षक से पढ़ रहे हैं इसका सार क्या है इसको वीडियो से एक बार देख लें समझ लें ताकि क्रम्ष इसके अंतरगत किनकिन बिंदों को उठाया गया है उस पर हम जानकारी हासिल कर स प्रियस इक्षार्थियों निबंद लिखते समय इन बातों को जानना जरूरी है मुहावरों का यथा स्थान प्रियोग करने से निबंद में प्रभावोत पादक्ता बढ़ जाती है निबंद में एक बिंदु पूरा होने पर ही दूसरे बिंदु को शुरू करना चाहिए वाक के रचना में कसावट वे सहस्ता का ध्यान रखा जाना चाहिए भूमिका और उपसंगहार में विशेश सावधानी बरतनी चाहिए निबंद के विशय के अनुरूप वरणन, उदाहरन, कल्पना, अथ्वा विश्लेशन होना चाहिए प्रेश रिक्षार्थियों जिस तरह से ये चर्चा चल रही है इस चर्चा से यह सपस्ट हो गया कि जो निबंद है वो वास्तों में एक कला है और उसे हरदेंगम करने के लिए उसमें काबिलियत हासिल करने के लिए हमें उसका पुर्ण ग्यान होना जरूरी है तो आज हमारे साथ विशेशक्य टर्णन साहब हैं उनसे हम कुछ प्रवस्टन करेंगे इस पार्ट से संबंधित और इस परिचर्चा से हम ये कोशिश करेंगे कि यह विशेश आपको और भी सपस्ट रूप से आपके सामने आए तो रौक साब जैसे आपने बताया कि बढ़नात्मक, विचारात्मक और भावात्मक निबंध होते हैं तो इस तरह से और भी इसकी स्रेणी बनाई जा सकती है जैसे सामाजिक निबंध, सांस्कृतिक निबंध, शिक्षा परक निबंध, विज्ञान से संबंदित निबंध तो निबंद के जो विभिन प्रकार है तो विद्यार्थियों को उनमें क्या और ध्यान देने की जरूरत है उसके सम्मंदित ग्यान देने की जरूरत है हाँ दरसल ये ठीक बात है कि निबंदों के बहुत सारे प्रकार बन सकते हैं होते भी हैं हम लोग निबंध संबंधी जो पुस्तकें मिलती हैं उनमें इसको देख भी पाते हैं कि जो वर्गी करण है जैसे राजनीती से संबंधित निबंध है या राजनेताओं से संबंधित निबंध है उनका एक वर्ग बन जाता है परयावरन को लेकर प्रदूशन को लेकर, रित्मों को लेकर, मौसम को लेकर, वातावरन को लेकर एक वर्ग बन जाता है. इसी प्रकार व्यायाम को लेकर, खेलों को लेकर, या स्वास्त लाबादी को लेकर, योग को लेकर, इस तरह से भी एक वर्ग बन जाता है. फिर हम शिक्षा की खेत्र में भी इस तरह का वर्गी करन जैसे पुस्तकाले को लेकर उसके क्या लाब है पुस्तकाले की उपादेयता क्या है या हमारे सबसे अच्छे मित्र के रूप में पुस्तक की भूमी का क्या है फिर शिक्षा नीती को लेकर भी निबंद लिखे जा सकते हैं इसी प्रकार से अने अनेक वर्ग जैस और करेंट अफेरस्त भी अक्सर पुछे जाते हैं बिल्कुर सम्कालीन समस्याइं हैं चुनोतियां हैं प्राकृतिक आपदा है या जनसंक्या की समस्या है या इसी प्रकार से जो प्रतियोगिता में अनेक प्रकार के प्रशन जिससे हमारे त्वरित ग्यान का बोध होता है व मान लिजे नाच न जाने आंगन टेड़ा इस पर निबंद लिखना है तो लोकोक्ती सूक्ती इस तरह के आधार भी निबंद लिखन के बनते हैं और विद्यार्थियों को ये जब तक उसका बोध नहीं होगा उसका अर्थ ग्यात नहीं होगा तब तक वो उसे ठीक से लिखन नहीं पाता है और दूसरा एक और सवाल आता है कि क्या इसमें करम बद्दता की अवशक्ता होटी है निबंद में बिल्कुल कर्म बद्दता बहुत आवश्यक है ये जैसे हमारे जीवन में सुभा उठने से लेकर संद्या तक भी कारे शेली और उसकी एक क्रम बद्दता सुनिश्चित होती ही है हम उठते हैं फिर स्नान करते हैं फिर पूजा करते हैं या अपने इश्ट को याद करते हैं फिर अपने काम पर जाते हैं तो एक क्रम है ऐसा नहीं है कि हम ये क्रम को बदल देते हैं तो निबंध में भी एक शंखला है आपको प्रारंभ में भुमिका देनी है भुमिका के बाद फिर हमें विश्यवस्तु देनी है विश्यवस्तु के अंदर फिर हम उसकी पूरी विभाजन उपशीर्शकों में, उपखंडों में, अनुछेदों में कर देते हैं, तो एक क्रम बनता है, यह सुनिश्चित होगा, जो निबंद प्रभावी होगा, वह अपने हमारे जो पाठक हैं निबंद के, उनके लिए बड़ा रोचक भी बनेगा, और उनके निंदने का विरुची विद्यार्थियों को जिग्यासा होती है कि अगर हम किसी उद्धरण के माध्यम से विशे को शुरू करें, तो शायद ज्यादा प्रभाव शाली होगा, इसमें क्या विचार हैं? कभी कभी इस प्रकार के निबंद भी मिलते हैं और वो अच्छी बात है, लेकिन प्रासंगिक होना चाहिए, जो प्रारम में मानली जी हम कोई कविता की पंक्तियां उद्धरित कर रहे हैं, अगर राष्ट्री चेतना पर निबंद लिखना है, राष्ट्र जागरन पर प्रुवेदी हैं, उनकी किनिक आवे पंक्तियों को उद्रित कर दिया, कभी कभी हम किसी गद्यकार की राष्ट्री चेतना विश्यक पंक्तियों को भी प्रारम में उद्रित करते हैं, तो वो भी एक प्रकार से स्वागत कक्ष है, निबंद का, इस तरह की पंक्तियां जो ह करते हैं तो निवर बहुत अच्छा भी कई बार बन जाता है कि उदाहरण के माध्यम से हम विद्यार्थियों को समझाना चाहें जी जैसे आपने राष्ट प्रेम बताया तो किस तरह से विशय को उठाना चाहिए और उसका विस्तार करते हुए उपसंघार तक जाना चाहिए देखिए सबसे पहले तो हमें विशलेशनात्मक दृष्टी से उस विशय को व्याक्ष्याइद करना चाहिए अगर हम विशय को व्याक्ष्याइद करते हैं तो उसके दो तरीके हैं पहला ये कि आप किसी काविपंग्ति को किसी धरन को देकर अपनी बात प्रार्म कर सकते ह या इनका उपयोग आप निबंद के बीच में भी कर सकते हैं मान लीजे कि आप निबंद लिख रहे हैं परव उत्सवों के महत्यों पर तो परव उत्सव कई प्रकार के हैं और वो सामाजिक परव भी हैं पर उसमें भी क्योंकि भारत तो सांस्कृतिक वैविद्य का देश है और इसमें अलग-अलग राज्यों में जो परवुत्सवादी समय समय पर बनाये जाते हैं वो क्या हैं इनकी पूरी तथ्यात्मक जानकारी हमारे पास हो तो हम बहतर दंग से उसे प्रस्तुत कर सकते हैं क मानेक जानकारिया हों गी कुछ ऐसे कवीयों लेखकों विचारकों चिंतिकों के मत होंगे उससे क्या होता है कि हम अपनी बात को विद्वादों के मत से पुश्ट करते चलते हैं जो हम कह रहे हैं वो हमसे पूर्ला जो उस्ने के विशेशवे हैं स्थापित विद्वान हैं वो उस पर अपनी बात कह चुके हैं तो तथ्यों को शंखलाबद क्रम से प्रस्तुत करना और उसके आधार पर पर निश्कर्ष निकालना यह बड़ा जरूरी होता है उपसंगार में पूरे निबंद का सार वो आता है लेकिन स्थापना के रूप में आता है मान्यता के रूप में आता है वो केवल गणना के रूप में नहीं आता कि हमने इस निबंद में ये पड़ा हमने ये पड़ा ऐसा नहीं होता हम करमश है उसको दोहराते हुए और उस स्थापना उस मान्यता को प्रतिपाधित करते हुए निबंद का समाहार करते हैं ताकि निबंद को अंत में अगर उपसंगार में विद्यार्थी पूरी तरह से दोहराना चाहता है तो उस उपसंगार के माध्यम से उसे दोहरा भी सकता है और जैसे वि विपक्ष दोनों को घाटित करना चाहिए एक दम विशय कोई भी हो मान लीजे विज्ञान वर्दान है या आभिशाप इस पर निबंद लिखना है तो हमें खंडन और मंदन की प्रवर्ति अपनानी चाहिए हमें यह नहीं कि हम विज्ञान का यूग है विज्ञान से हम विज्ञान के कारण हमारी जीवन शैली में जो बदलाव आ रहे हैं विज्ञान के कारण हमारे स्वास्त पर जो प्रभाव पढ़ रहा है वो उसका दूसरा पक्ष है तो हर सिक्खे के दो पहलू होते हैं और हमें दोनों पहलूँ पर विचार करना है यह अलग बात है कि हम अंत में यह प्रतिपादित करें कि साब हम विज्ञान के बाध्यम से राष्ट का विकास हो रहा होना चाहिए हम इसके पक्षद है लेकिन इन खानियाजों के इन हानियों के विशय में भी हमें गंबीरता से सोचना होगा ताकि भविश्य में हम इनके निदान को ढून सके तो यह एक तरह से मत के पक्ष और विपक्ष दोनों रूब हमारे सामने आने चाहिए हैं कि अब निद्ध को गद्ध की कसौटी माना जाता है जी इसका क्या तदि परेह दोंूसल यी बात बहुत मेहित पोंजसेर HP करके कही जाती है कि कि किसी भी विक्ती को उसकी संबेदना से जाना जाता है और जो गद्धी विधाएं हैं जितनी भी विधाएं हैं उनमें अगर सर्वस्रेष्ट ग्यान का परिचे लेना है सर्वस्रेष्ट अभिव्यक्ति कोशल का परिचे लेना है तो निबंद उसकी कसोटी है क्यों क्योंकि निबंद का अर्थ ही है विदिवत भली प्रकार किसी विशे को शब्दों में क्रमा अनुसार बद्ध करना, बांध देना अगर कोई व्यक्ति कम शब्दों में अधिक से अधिक बातों को व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत कर सकता है तो वह कुशल भाषा का अभिव्यक्ति का और शैली का अधिकारी है तो ये जो पहचान है ये निबंद के माद्दिम से होती है क्योंकि कभी-कभी विद्ध्यारती अनरगल, अवांचित बातों को भी शामिल करता है, वो नहीं होनी चाहिए तो ये बात ठीक है कि निबंद कार को उसकी भाषा शैली को उसके विशय बोध को अगर हम जान सकते हैं तो उस सबसे महतपूर्ण विदा निबंद है, इसलिए निबंद को कसोटी माना गया क्योंकि गद्य लेखन भी कोई सरल लेखन नहीं है ये गद्य की सारी विधाएं बहुत ही श्रम साद्धे हैं इनके प्रती एक साधना का भाव हमारे मन में रहता है तो निबंद इस द्रश्टी से बड़ा महतपूर्ण है क्योंकि निबंद में दुनिया का कोई भी विशय आ सकता है, आपको निरंतर अध्यान शील बने रहना है और जो कुछ आप पढ़ते आ रहे हैं बाले काल से, उसको अपने दिमागी कंप्यूटर में कहीं न कहीं स्थाई रूप से फीड कहिया रहना है, क्योंकि कौन सी चीज कब काम आएगी, कौन सा उदारन कब काम आएगा, हम नहीं जानते बहुत सारी सूकतियां, बहुत सारी उकतियां हमने बच्पन में पढ़ी, लेकिन आज भी समय सापेक्ष हैं, लोकोकतियां हम आज भी जब मौका होता है उनका उद्धरन देते हैं तो वास्तव में जो हमारे साथी हैं शोता हैं पाठक हैं वो अभिभूत हो जाते हैं कि देखो संदर्व सापेक्ष प्रयुक्ति इसको उपस्थित करना ये एक बड़ी उपलब्दी निबंद के लिए होती है तो विद्यार्थियों आज आपने निबंद कैसे लिखें इस पाठ पर कुछ जानकारियां हासिल की को चर्चा परी चर्चा में बहुत सारे मुद्दे हमारे सामने निकल कर आए तो हम यह कह सकते हैं कि निबंद हमारे अध्यान की जो पाठशाला है उसका एक महत्पूर्ण ह कियोंकि हम प्रतेक अक्षा में विद्यालेई या विश्विद्यालेई इस तर पर निबंद का लेखन हमें करना पड़ता है निबंद लेखन एक कला है और ये कला जो है वो आपकी व्यक्तित्यों को निखार कर उस विदा के माध्यम से प्रस्तुत करती है तो मैं समझता कि आज इस पार्ट संबंदी जो जानकारियां है उन्हें आप अच्छी तरह समझ पाए होंगे और हमारी शुब कामना है हम उम्मिद करते हैं कि आप परिक्षा में इसका रचनात्म को प्योग कर पाएंगे आज के लिए हम इस पार्ट को इस चर्चा को यहीं विराम देते बहुत बहुत धन्यवाद